How to fix OnePlus Nord CE WiFi not turning on and off problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है वाईफाई के इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कैसे कर सकते हैं। कभी-कभार दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, हम जब वाईफाई को ऑन करने जाते हैं वाईफाई ऑन नहीं हो पाते, ठीक है, वो ऑन होने की कोशिश करते हैं लेकिन ऑटोमेटिक बंद हो जाते हैं। और दोस्तों कभी-कभार क्या होता है, एक बार ऑन होने जाने के बाद हम उसको ऑफ़ करने की कोशिश करते हैं लेकिन ऑफ़ नहीं हो पाते हैं। तो इस तरीके का प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिए। जो भी सॉल्यूशन होगा दोस्तों मैं आपको स्टेप वाइज यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस है उसको फॉलो कीजिए और आपका जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और यहाँ पे दोस्तों देखते हैं कैसे करके हमें फिक्स करना होता है जब वाईफाई ऑन नहीं हो पाते, ऑफ नहीं हो पाते, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, सबसे पहले आप एक बार अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखें, क्योंकि दोस्तों कई बार बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स रहते हैं हमारे मोबाइल पे वो दोस्तों रिस्टार्ट के बाद फिक्स हो जाते हैं, ठीक है, एक तरीके से फिक्स ही हो जाते हैं। तो आप दोस्तों सबसे पहले रिस्टार्ट को फॉलो कर सकते हैं। अगर रिस्टार्ट करने के बाद सॉल्व हो जाते हैं प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर, उसके बाद वाईफाई को रीसेट करें, ठीक है। तो रीसेट करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कीजिए, सिस्टम पर जाइए एंड आपको मिलेगा यहाँ पे, अ, रीसेट ऑप्शन, तो उसमें क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको मिलेगा reset WiFi mobile and Bluetooth, तो जाके आप रीसेट कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके आपको मोबाइल पासवर्ड देना है और रीसेट कर देना है। तो इससे दोस्तों वाईफाई का जो सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगा, वाईफाई रीसेट हो जाएगा। एंड then दोस्तों आप यहाँ पे बैक करके अपना वाईफाई एंड नेटवर्क को ओपन कीजिए और यहाँ से आप बंद करके देखिए या फिर ऑन करके देखिए, ठीक है। तो इस बार दोस्तों काम कर जाना चाहिए और आपका प्रॉब्लम भी जो है सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर ऐसा हो जाते हैं, Problem Solved हो जाते हैं तो दोस्तों ठीक है, अच्छी बात है, आपका Problem Solved हो गया। लेकिन अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों आप अपने मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के बटन को दो सेकंड क्लिक करके रखना है और यहाँ पे ओके कर देना है। सेफ मोड पे रिबूट होने के बाद दोबारा से ट्राई करिए।
आपका Problem Solved हो जाएगा। अगर Problem Solved हो जाते हैं ठीक है, अगर नहीं हो पा रहे हैं तो दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन सिस्टम, और सिस्टम अपडेट कर दीजिए। कई बार दोस्तों क्या होता है, सिस्टम अपडेट नहीं होने की वजह से फ़ोन मिसबिहेव करते हैं, ठीक है। तो एक बार सिस्टम को अपडेट करके ही देख लीजिए, आपका Problem Solved हो जाएगा। एंड then दोस्तों आप अच्छे से अपने मोबाइल को यूज़ कर पाओगे, वाईफाई ऑन एंड ऑफ होना शुरू हो जाएगा। तो ये था दोस्तों सॉल्यूशन जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये जो वीडियो है पसंद आया होगा। Thanks for watching.